जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय कदन्न वर्ष घोषित किया गया है। आज मैं आपका ध्यान इन मोटे अनाजों या कदन्न की तरफ ले जाना चाहती हूँ, इनकी पौष्टिकता के बारे में बताना चाहती हूँ और हम अपनी रोजमर्रा के जीवन में कैसे इनको अपनाएं इसके बारे में हम बात करेंगे। भारत जो कि इस वर्ष जी ट्वेंटी की अध्यक्षता कर रहा है, हमारी सरकार ने ही इस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय कदन्न वर्ष घोषित कराने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की है और उसका कारण यह है कि हमारा देश ही कदन्न का मुख्य उत्पादक है और यह एक बहुत ही सुनहरा मौका है हमारी इस संपदा को हम विश्व के बाजार तक ले जा पाएं और इसकी महत्ता का फायदा उठा सकें। मोटे अनाजों को दो वर्गों में बांटा गया है, एक है मुख्य कदन्न यानी कि बाजरा, रागी और ज्वार, और उसके अलावा अन्य कदन्न भी हैं जैसे कि कुटकी, कंगनी, सामक इत्यादि। हमारे देश में प्राचीन काल से ही कदन्नों को उगाया जा रहा है और कई प्रदेशों में इनको पारंपरिक तौर पर सेवन भी किया जाता है। तो इन कदन्नों का विशेष महत्व ये है कि लगभग बंजर जमीन, उष्ण स्थिति, बदलते वातावरण के परिवेश में ये आसानी से उगाए जा सकते हैं। इनको उगाने के लिए अधिक सिंचाई की आवश्यकता नहीं, ना ही अधिक कीटनाशकों की या उर्वरकों की, यानी कि जो बदलता परिवेश है उसके लिए सतत पोषण सुरक्षा देने में ये बिल्कुल सक्षम है। और यदि हम बात करें इसकी पौष्टिक महत्व की, तो गेहूं, चावल और मक्का के अनुपात में ये हर पैमाने पर खरे ही उतरते हैं। यदि हम पोषण के अनुरूपता की बात करें तो कदन्न हमारे बदलती जीवन शैली के विकार से उत्पन्न कई सारे रोगों से निजात पाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, जैसे कि हृदय रोग, कैंसर, गठिया का रोग, सूजन, इन सभी रोगों से निजात पाने में ये कदन्न या उसके एक्सट्रैक्ट्स वैज्ञानिक शोध पर कारगर पाए गए हैं। कदन्नों में रेशे की मात्रा काफी अधिक होती है और ये रेशा ही मुख्य रूप से इन सभी रोगों से निजात पाने में काफी प्रभावशील पाया गया है। हमारे खान-पान में रोज हमें 25 ग्राम रेशा जरूर लेना चाहिए, परंतु सामान्य भोजन में ये मात्रा प्रायः ही मिल पाती है। इसके लिए कदन्न का सेवन एक बहुत ही अच्छा विकल्प है और इन रेशों की वजह से न केवल कोलेस्ट्रॉल बल्कि शुगर के नियंत्रण में भी काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जब हम कदन्नों का सेवन करते हैं तो हमारे खून में शुगर की मात्रा एकदम से नहीं बढ़ती, बल्कि धीरे-धीरे बढ़ती है, क्योंकि इनमें जो मांड पाई गई है वो अलग प्रकार की है, यानी कि वो धीरे-धीरे हमारे शरीर में पचती है और काफी देर तक हमारे रक्त में धीरे-धीरे ग्लूकोज का निसार करती है। इसीलिए डायबिटीज और हृदय रोग के लिए इनका सेवन काफी फायदेमंद साबित होता है। प्रोटीन की यदि बात करें तो गेहूं, चावल, मक्का के लगभग समान अनुपात में ही इसमें प्रोटीन होती है, लेकिन प्रोटीन की गुणवत्ता काफी अधिक है। अगर हम कैल्शियम की बात करें तो कैल्शियम की मात्रा रागी में बहुत अच्छी होती है, यानी कि गेहूं की अपेक्षा 10 से 15 गुणा और चावल से तो 15 से 20 गुणा तक कैल्शियम की मात्रा होती है। जैसे कि हम जानते ही हैं कि लगभग 60% जनसंख्या हमारे देश की खून की कमी से ग्रसित है, तो लौह की मात्रा इन कदन्नों में बहुत अधिक होती है, जैसे कि बाजरा, सामक, ब्राउन टॉप मिलेट, इनमें आयरन की मात्रा यानी कि लौह की मात्रा काफी अधिक होती है। और इस चार्ट में आप देख ही सकते हैं कि सामान्य अन्नों की अपेक्षा इनमें काफी अधिक जिंक और आयरन की मात्रा है। ऐसे भी विटामिन बी टू की बात करें यानी कि राइबोफ्लेविन, इन कदन्नों में काफी अधिक मात्रा में होती है। इसके अलावा नायसिन, फोलिक एसिड आदि विटामिन भी इनमें प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि इन कदन्नों को अपने आहार में शामिल कैसे करें। बाजार में आपको मोटे अनाजों के आटे मिल पाएंगे और इसके अलावा आपको सूजी या फिर पोहे के रूप में भी ये मिल सकते हैं। लेकिन इनका सेवन करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि इनको अंकुरीकरण कर लें। अंकुरीकरण करने के बाद इनको भून लें और फिर उसको पीस कर या ऐसे ही इनका सेवन करें। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप गेहूं, चावल, मक्का को खाना बिल्कुल ही छोड़ दें, लेकिन आपके आहार में जो विविधता लानी है, आपके अनाजों के सेवन में भी विविधता लाने की हम बात कर रहे हैं। यदि आप अपने भोजन में 20 से 30 प्रतिशत तक कदन्नों का सेवन करें तो ये आपकी स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभकारी रहेगा और आपको बहुत सारी बीमारियों से निजात भी दिलवाएगा। आज हम आपको बाजरा और रागी के नमकीन बिस्कुट बनाने की प्रक्रिया सिखा रहे हैं। इसके लिए हमने आधा किलो बाजरे का आटा लिया है, साथ ही समान मात्रा में मैदा, चीनी, मक्खन, बेकिंग सोडा, नमक और अजवाइन लिया है। बाजरे का आटा और मैदा के आटा को मिला लें, उसमें बेकिंग सोडा, नमक, मिल्क पाउडर मिला लें और तीन बार इसको छान लें। छानने से ये होता है कि बेकिंग पाउडर समान रूप से पूरे आटे में मिल जाता है और आटे की हर कण के ऊपर एक हवा की परत हो जाती है। जब ये अवन में सिकने के लिए जाते हैं तो ये हवा फूल जाती है और बिस्कुट बहुत नरम बनते हैं। तो आ, हमने इस तरह से आटे को छान के रख लिया है, साथ ही मक्खन और चीनी को अलग से फेंट लिया है। अब इन दोनों को आपस में मिलाएंगे और साथ में निर्धारित मात्रा में हम दूध या पानी डाल सकते हैं। सिर्फ इतना ही पानी या दूध डालना है ताकि ये इकट्ठा हो पाए।
इसके बाद हमें इसको बेलना है और लगभग एक सेंटीमीटर मोटाई तक आप बेल लें। इसको सांचे से काट लीजिए और बेकिंग ट्रे में डालकर इनको सेकना है। यदि आप बेलना नहीं चाहते हैं तो आप अपने हाथ से भी इसको आकार दे सकते हैं और चपटा करके बेकिंग ओवन में डाल सकते हैं। इसी समान प्रक्रिया से रागी के बिस्कुट भी बनते हैं। आइए अब देखते हैं कि ज्वार और कंगनी के कटलेट कैसे बनाते हैं। इसके लिए हमने ज्वार का आटा लिया है और कंगनी के पोहे लिए हैं, उबली हुई सब्जियां और आलू। जितना आलू है उतनी ही मात्रा में हमने ज्वार का आटा लिया है। इन सभी को नमक और मसाले मिलाकर गूंध लें और एक गोला बन जाएगा। इसमें हम बीच में नमकीन या फिर चीज़ मिलाकर इसको सेक सकते हैं या फिर तेल में तल सकते हैं। हमारे ज्वार के कटलेट्स तैयार। ऐसे ही बहुत सारे नाश्ते हम बना सकते हैं, जैसे कि ज्वार और इन पोहों के हमने वॉफल्स बनाए हैं, रागी का डोसा, हमारे केक्स, मफिन्स, नूडल्स, पास्ता, बहुत सारे व्यंजन इस तरीके से हम बना सकते हैं। अगर पूरी तरीके से कदन्न के आटे का उपयोग ना हो सके तो कोई बात नहीं, आप अपनी सामान्य रेसिपी में एक चौथाई तक कदन्नों का प्रतिस्थापन आराम से कर सकते हैं। ये सभी तकनीकें हमारे संस्थान में उपलब्ध हैं। हमारे संस्थान ने एक ऐसा बाजरे का आटा भी बनाया है जिसको बिल्कुल मैदे की तरह ही उपयोग किया जा सकता है। उसका नाम हल्लूर टेक्नोलॉजी है और बहुत सारी अन्य तकनीकें हैं जो हम आपको प्रदान कर सकते हैं। अगर आप प्रसंस्करण करना चाहते हैं तो हमसे आप संपर्क कर सकते हैं और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो कदन्न खाइए, संपन्न रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।